यह तस्वीरें हैं सागर जिले की, जहां लोगों को टोटल लॉकडाउन के नाम पर भेड़ बकरियों की तरह खुली जेल में रखा जा रहा है। महामारी में लगे लॉकडाउन के बाद अनलॉक हुए शहरों को प्रशासन द्वारा सोशल डिस्टेंसिंग और लेफ्ट राइट फॉर्मूले के तहत भीड़ एकत्रित न करने की कोशिश की जा रही है। वहीं madhyapradesh के सागर जिले से ऐसी तस्वीरें सामने आई हैं, जहां नियमों का पाठ पढ़ाने वाले ही सारे नियमों को शायद भूल बैठे हैं। दिल्ली सुप्रीम कोर्ट के वकील एहतेशाम हाशमी द्वारा सागर कैंट police की इस हरकत को लेकर सागर कलेक्टर से मुलाकात कर प्रशासन की छवि को धूमिल करने वालों पर कार्रवाई की बात की गई है।
नमस्कार दोस्तों, आदाब, सत श्री अकाल, आप सबको मेरा सलाम। मैं एडवोकेट एहतेशाम हाशमी आज आप सबसे एक बहुत अहम मुद्दे पे मुखातिब हो रहा हूं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारा सागर जिला, madhyapradesh और पूरा हिंदुस्तान कोरोना नाम की महामारी से जूझ रहा है और इस महामारी में शासन, प्रशासन, हमारे डॉक्टर्स और भी समाज सेवी पूरी शिद्दत से अपने अपने लेवल पे मेहनत कर रहे हैं और लोगों की मदद कर रहे हैं। लेकिन कई बार देखने में यह आया है कि police प्रशासन के कुछ ऑफिसर्स अपने पावर का मिसयूज करते हुए समाज सेवी संस्थाओं के लोगों को हैरास कर रहे हैं, उनको ओपन जेल में पहुंचा रहे हैं। ऐसा ही एक मुद्दा मेरे संज्ञान में आया सागर madhyapradesh से, जहां पे बी बी एम एक एन जी ओ है, संस्था है जो कि madhyapradesh में काम कर रही है, जरूरतमंदों को भोजन पहुंचा रही है, राशन पहुंचा रही है। ऐसे एन जी ओ के कार्यकर्ता को, जिसका नाम जियाउल हक है, उसको police ने इलीगली डिटेन किया, ओपन जेल में भेजा और उनको रीजन भी नहीं बताया कि उनको क्यों अरेस्ट किया गया है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि सागर कलेक्टर महोदय ने एक सर्कुलर भी जारी किया था और उसमें पॉइंट नंबर तैंतीस में यह साफ साफ मेंशन है कि जो भी सामाजिक संस्थाएं हैं, एन जी ओ हैं, वो अपने सामाजिक कार्य से अगर कहीं जा रहे हैं तो उनके आने जाने पे कोई भी पाबंदी नहीं होगी। लेकिन कैंट थाने के police ऑफिसर्स ने अपने पावर को मिसयूज करते हुए समाज सेवी को डिटेन किया, उनको खुली जेल में भेजा। ये आर्टिकल इक्कीस कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ india का वायलेशन है। हमारा एक डेलीगेशन कल सागर सुप्रिंटेंडेंट police सर से मुलाकात करेगा और अपनी बात उनको बताएगा कि इस तरह से police ऑफिसर्स अपना जो पावर का मिसयूज कर रहे हैं, ये इलीगल है, अनएथिकल है और अनकॉन्स्टिट्यूशनल है।
दरअसल रविवार को कैंट police द्वारा लोगों पर सख्ती दिखाई जा रही थी। वहीं सड़कों पर निकल रहे लोगों से बिना कारण पूछे police द्वारा उन्हें खुली जेल में भेजा जा रहा था। वहीं कुछ समाज सेवी युवाओं को जो जनता में दो वक्त का खाना बांटने जा रहे थे, I D card दिखाने के बावजूद police वालों ने एक ना सुनी, उन्हें भी बिना कारण जेल में डाल दिया। देखा जाए तो इस महामारी में लगे लॉकडाउन में समाज सेवी ही जनता की मदद के लिए सड़कों पर नजर आए। ऐसे में इनमें से एक भी व्यक्ति अगर कोरोना संक्रमित हुआ तो ना जाने इसकी चपेट में कितनी जिंदगियां आएंगी, इसकी जिम्मेदारी किसकी होगी और इसका खामियाजा कौन भुगतेगा। लोगों के साथ अमानवीय व्यवहार को लेकर मुलाकात की गई और ऐसे कानून के रखवालों पर कार्रवाई की मांग की गई है जो जनता पर अपनी वर्दी का गलत इस्तेमाल कर और उसे धूमिल कर उन सिपाहियों का नाम भी खराब कर रहे हैं जो सच में जनता की सेवा का जज्बा रखते हैं। Bureau report, J S R Times.
ताज़ा खबरों के लिए सब्सक्राइब करें JSR times और साथ ही नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं।